नमस्कार दोस्तों, नमस्कार साथियों। उम्मीद है कि आपका कल का पेपर बड़ा अच्छा हुआ होगा। एक बाल विकास शिक्षा शास्त्र, काफ़ी सारे बच्चे बाल विकास के बारे में बात करते हैं। ज़्यादा बहुत गहन अनुभूति तो नहीं है, पर जितना कुछ मैंने पढ़ा उसके आधार पर आपको ये पेपर करवा रही हूँ। देख लीजिए इसमें क्या है। बाल विकास शिक्षा शास्त्र, पहला प्रश्न हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षण स्तर का स्तर नहीं है? ये हमें प्रश्नों में जो है ना अच्छे से ध्यान करके देखना है। ये मेरे पास जो है ना डी कोड का पेपर है और उसका पहला प्रश्न है हमारा। तो हमें देखने की ज़रूरत ये होती है कि नहीं वाले जो पूछे जाते हैं ना, कई बार हम जल्दी जल्दी में उनको गलत कर देते हैं। अब यहाँ पर शिक्षण का स्तर नहीं है, आधारभूत स्तर, स्मृति स्तर, अवबोध स्तर, चिंतन स्तर। अब ये देखिए, हम ये अंडरस्टैंडिंग भी होती है, रिफ्लेक्टिव भी होती है, मेमोरी भी होती है, बेसिक लेवल आधारभूत स्तर नहीं है इसमें, तो हमारा उत्तर आ जाएगा पहला एक आएगा इसका उत्तर। उसके बाद दूसरा प्रश्न देख लीजिए, एक शिक्षक के रूप में आप विद्यार्थियों को सृजनात्मकता का विकास करने हेतु निम्नलिखित में से कौन सा कार्य नहीं करेंगे? ये फिर नहीं आ गया। मौलिकता को प्रोत्साहन करेंगे, भय को दूर करना, प्रतिक्रिया की स्वतंत्रता, अपसारी चिंतन का परिहार। देखिए बिल्कुल मौलिकता को प्रोत्साहित करते हैं, एक टीचर होने के नाते भी अपनी चीज़ें अपने आप लिखो, कोशिश करो। भय को भी दूर करते हैं, भय का वातावरण से पढ़ाई नहीं होती। प्रतिक्रिया की स्वतंत्रता भी होती है, बच्चा बोले और रिस्पॉन्ड करे जो भी उसको आता है। अपसारी चिंतन जो है वो हम इस ये आएगा इसका चौथा, अपसारी चिंतन यानी कि अवॉइडेंस, यानी कि इसका मतलब कि हम जो बचाव की जो स्थिति होती है उसका हम परिहार, बच्चे को उससे बचने के लिए जो है वो हम करेंगे भैया अवॉइड करने वाली। तो इसमें चौथी आ जाएगी, चौथा उत्तर आएगा दूसरे का चौथा। अगला हमारा प्रश्न, एक पंद्रह साल के बालक की बुद्धि लब्धि क्या होगी जिसकी मानस जबकि उसकी मानसिक आयु बारह है। आपको बुद्धि लब्धि जो था आई क्यू का जो फार्मूला फार्मूला था हमारा, मेंटल एज बटे जो है वो हमारी क्या आ जाएगी, जो क्रोनोनिकल एज होती है यानी कि वास्तविक एज उसकी, और मेंटल एज मेंटल एज जो है इस बच्चे की कितनी है, मानसिक आयु बारह है, यानी कि बारह बटे वास्तविक आयु कितनी है पंद्रह, और गुणा में सौ, ये फार्मूला होता है हमारा बुद्धि लब्धि का। तो ये हम इसको अगर करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारा, तीन सौ के बारह पाँच बीस, तो बीस गुणा में चार वाला अस्सी, तो इसका आ जाएगा एक। ठीक है, तो इस प्रकार इसका उत्तर बड़ा ही आसान है, ये बुद्धि लब्धि वाला निकालना, एक आधा प्रश्न आ जाता है इसका। उसके बाद अगला है हमारा कोहलबर्ग के सिद्धांतानुसार यह किस स्तर की नैतिकता है जब नैतिकता में सब स्वीकृत, ये बात आप, आपको ध्यान देनी है, क्या पूछा गया इसको, सब स्वीकृत नैतिक सिद्धांत सम्मिलित हो जाते हैं। चौथा प्रश्न हमारा, अब यहाँ पूर्व रूढ़िगत, रूढ़िगत, उत्तर रूढ़िगत या इसमें से कोई नहीं। पूर्व रूढ़िगत जो होते हैं पहले से ही जो है उसमें हमारा सब स्वीकृत होना ना होना कोई मायने नहीं रखता, तो मेरे हिसाब से जो है ना इसका उत्तर ही हमारा पहला रहेगा। रूढ़िगत हम मानते हैं क्योंकि कुछ रूढ़ियों को हम स्वयं स्वीकार करते हैं और उत्तर रूढ़िगत उसके बाद वाली चीज़ें भी हम उनके वो देखते हुए भी करते हैं, महत्व और उनकी जो भी कमियाँ होती हैं उनको छोड़ देते हैं, अच्छी होती है उनको स्वीकार कर लेते हैं। तो इसमें हमारा पूर्व रूढ़िगत आएगा, यानी कि एक जो है इसका आंसर रहेगा। उसके बाद अगला देख लीजिए, पांचवा प्रश्न हमारा क्या कहता है, मैस्लो के आवश्यकता अनुसार पदानुक्रम सिद्धांत के अनुसार सम्मान की आवश्यकता किस प्रकार की आवश्यकता होती है। कुछ चीज़ें तो हम अपने पे जो है ना लागू करके देख लेते हैं। मान लो हम सम्मान चाहते हैं तो हम किस आवश्यकता की पूर्ति करते हैं, सबसे पहले कौन सी आवश्यकता की पूर्ति होती है। अब देख लीजिए एक बार सारे, व्यक्तिगत, सामाजिक, बौद्धिक और संवेगात्मक। संवेगात्मक और बौद्धिक इन दो को छाट छोड़ के फिर हम दो में पहले और दूसरे में जो है हमारा डाउट रहता है भी सामाजिक स्तर पर हम सम्मान चाहते हैं व्यक्ति, लेकिन सबसे ज़्यादा सम्मान की जब आवश्यकता होती है तो प्रतिपुष्टि हम किसकी करते हैं, व्यक्तिगत जो है ना अपनी अंत आत्मिक संतुष्टि होती है। क्योंकि जब सामाजिक स्तर पर हम यूँ सोचते हैं कि भाई पहले मनुष्य क्या होता है, प्यार पाता है, जब उसकी प्यार की भूख शांत हो जाती है तो फिर वो सम्मान की तरफ बढ़ता है और यह उसकी व्यक्तिगत होती है, तो वो मेरे हिसाब से इसका एक ही आएगा और एक ही होना चाहिए। अगला जो है, स्प्रेंगर का व्यक्तित्व वर्गीकरण व्यक्तित्व आकलन के किस उपागम से संबंधित है, किसका, स्प्रेंगर का। यहाँ पर देख लेते हैं छठा प्रश्न हमारा, शील गुण उपागम स्प्रेंगर का जो है प्रकार उपागम, मूल प्रवृत्ति उपागम, मनोविश्लेषण। स्प्रेंगर ने जो ना प्रकार दिए थे, छह प्रकार दिए थे, धार्मिक, आर्थिक, इस प्रकार के करके जो है सामाजिक, तो उन्होंने प्रकार में दिए तो वो दूसरा आ जाएगा, प्रकार उपागम है स्प्रेंगर, स्प्रेंगर का। उसके बाद सातवां प्रश्न देख लीजिए, पियाजे के नैतिक विकास सिद्धांतानुसार किशोरावस्था है। पियाजे ने किशोरावस्था नैतिक विकास के सिद्धांत अनुसार किसके माना है? किशोरावस्था नैतिक वास्तविकता की अवस्था है, दबाव की नैतिक अवस्था है, प्रायत्त नैतिकता की अवस्था है, स्वायत्त नैतिकता की अवस्था है। तो पियाजे के अनुसार यदि हम ले तो स्टेज ऑफ ऑटोनोमस मॉरलिटी आ जाएगा हमारा, यानी कि क्या था ये, स्वायत्त नैतिकता की अवस्था, चौथा उत्तर आएगा इसका हमारा। उसके बाद अगला देखिए, पियाजे का तो एक आधा प्रश्न एक दो आई बार आते ही आते हैं। उसके बाद देखिए, संवेगात्मक बुद्धि को चार क्षेत्रों में संवेगों के साथ तर्क करने की क्षमता के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। संवेग को देखने, इसको विचार में एकीकृत करने, इसे समझने और इसे प्रतिबंधित करने, संवेगात्मक बुद्धि की यह परिभाषा किसने दी है? ये ऊपर वाली जो परिभाषा है ये किस विद्वान की है? यहाँ पर परिभाषा दी गई है क्योंकि देखिए चाइल्ड साइकोलॉजी में परिभाषाओं का बहुत सारा महत्व है, इसी कारण परिभाषाएं ये कहते हैं कि याद करने के लिए। तो ये किसने दी है? हमारा प्रश्न नंबर आठ, संवेगात्मक बुद्धि चार क्षेत्रों में से मेयर एवं पीटर की परिभाषा है। इन्होंने भारतीय जो है ना पद्धति में भी दी है और अंतर्राष्ट्रीय में भी मेयर एवं पीटर सलोवे जो है ये दो दूसरा उत्तर रहेगा इसका आठवें का। उसके बाद अगला देख लीजिए, नौवां प्रश्न क्या कहता है, निम्नलिखित में से कौन सा कारक अधिगम को सकारात्मक रूप से प्रभावित करता है? सकारात्मक पॉजिटिविटी, जिसको पॉजिटिव जो कहते हैं, एक तो नकारात्मक होता है, एक सकारात्मक, यहाँ हमें सकारात्मक दिखता है। अर्थहीन विषय वस्तु, उसके बाद है परिपक्वता की कमी, अभिप्रेरणा की कमी, सूचनात्मक परिपुष्टि। अब जो अधिगम जो होता है उसमें यदि सकारात्मक रूप इनमें देखा जाए तो वो सूचना की प्रतिपुष्टि, ये हमारे जो है ना प्लस वन की हिंदी में भी ये एक चैप्टर है जिसमें जो ना लर्निंग और कम्युनिकेशन के बारे में दिया हुआ है, तो वहाँ भी यही उसके अनुसार भी यही है, सूचनात्मक प्रतिपुष्टि है जो वो है उसको सकारात्मक रूप प्रभावित करती है। उसके बाद है त्रितंत्रीय सिद्धांत के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा बुद्धि का एक प्रकार नहीं नहीं है। अब यहाँ विश्लेषणात्मक, सृजनात्मक, व्यवहारिक, सैद्धांतिक बुद्धि के प्रकारों की बात हो रही है यहाँ पे, तो विश्लेषणात्मक है, सैद्धांतिक और सृजनात्मक और व्यवहारिक। अब यहाँ पर लें तो सृजनात्मक नहीं है, बाकी तो सारे आ जाएंगे, क्योंकि सृजनात्मक रूप जो है वो बुद्धि का एक प्रकार नहीं है, ये जो है दूसरा आ जाएगा इसमें, दो उत्तर इसका। सैद्धांतिक, व्यवहारिक, विश्लेषणात्मक तो है, इसमें मुझे थोड़ा थोड़ा इसमें भी डाउट है तीसरे में, तो इसको देख लेना थोड़ा सा आप। उसके बाद है अगला देख लीजिए ग्यारहवां प्रश्न, एक शिक्षण अधिगम व्यूह रचना जिसमें विभिन्न योग्यता स्तर वाले विद्यार्थियों के छोटे समूह हैं। आजकल जो है ना स्कूलों में ये काफ़ी चली हुई है, किसी विषय की अपनी समझ को बेहतर बनाने के लिए विभिन्न प्रकार की सीखने की गतिविधियों का उपयोग करते हैं। जो अब शिक्षण है जो हम विद्यालयों में भी करवाते हैं, हर तरह के बच्चे, हर बुद्धि लब्धि के बच्चों को इकट्ठा करके उनके ग्रुप अलग अलग बनाए जाते हैं और उसको शिक्षण स्तर के लिए जो है अच्छा बनाने के लिए उनके उनको जो है एक दल में एक बांटा जाता है। तो उसको कहते क्या है यहाँ पर ये पूछा गया है, उपयोग गतिविधियों का उपयोग करते हैं क्या कहलाता है? बहुसंवेदी अधिगम, दल शिक्षण, सहकारी अधिगम, अभिकर्मित अधिगम। अगर इसको देखें तो ये सहकारी एक दूसरे का सहयोग करेंगे, एक दूसरे की भावना कम बुद्धि वाला अधिक बुद्धि वाला उसमें डालेंगे तो इसको कोऑपरेटिव जो है ना लर्निंग कहेंगे हम, तो तीसरा उत्तर रहेगा इसका। उसके बाद अगला देख लीजिए बारहवां प्रश्न क्या कहता है, एक घोड़े को पानी के पास लाया जा सकता है किंतु पीने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता। यह कथन थॉर्नडाइक के सिद्धांत जो है के सीखने के किस नियम को, थॉर्नडाइक के जो सिद्धांत है, जो सीखने का नियम है, उसकी किस सत्यता को प्रकट करता है? तत्परता का सिद्धांत, अभ्यास का नियम, प्रभाव का नियम, प्रतिक्रिया का नियम। अब ये नहीं है, प्रभाव का नियम ये भी नहीं है, अब अभ्यास का भी इसमें नहीं आएगा, तो तत्परता भाई वो उस पीने के लिए जो है तत्पर है या नहीं, उसको पहला उत्तर आ जाएगा इसका, बारहवें का रहेगा पहला तत्परता का नियम। यानी कि हम ला तो सकते हैं लेकिन पिएगा नहीं, ये तो उसकी अपनी तत्परता है कि वो पीना चाहता है कि नहीं, हम उसको बाध्य तो नहीं कर सकते, तो पहला आएगा इसका। उसके बाद तेरहवां देख लीजिए, व्यक्तित्व आकलन हेतु प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण किसके द्वारा विकसित किया गया? प्रासंगिक अंतर्बोध किसके द्वारा किया गया? पर्सनालिटी असेसमेंट जो है, अब यहाँ पर देख लेते हैं किसके द्वारा किया गया।
प्रासंगिक अंतर्बोध, मरे एवं मार्गन, बैलक, आइजेंक, ओलपोर्ट एवं कैटल। अब ये सिद्धांत जो है वो मरे एवं मॉर्गन का है, जो जिन्होंने 1935 में ये सिद्धांत दिया था। मरे एवं मॉर्गन आएगा इसका हमारा उत्तर पहला ही आएगा तेरहवें का। उसके बाद चौदहवां देख लीजिए क्या है। <clears throat> विकास जो केंद्र से परिधि की ओर बढ़ता है। उम्मीद है कि आपके प्रश्नोत्तर ठीक हो रहे होंगे, ज़्यादा मुश्किल नहीं है साइकोलॉजी भी अब की बार दो दो तीन एक प्रश्नों को छोड़ के हो सकता हो आपको मुश्किल लगे, बाकी आसानी है। अगर आपने बीएड की साइकोलॉजी की बुक भी पढ़ रखी है तो उसमें से ही है ये सारा। उसके बाद देखिए, उम्मीद है कि आपको प्रश्नोत्तरी आपकी ठीक हो रही होगी और ये पसंद आ रही होगी। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और त्रुटियों की ओर ध्यान मत दें, क्योंकि अभी मैं आपको पैडा ये चाइल्ड साइकोलॉजी पढ़ाने की कोशिश करूंगी और मैं खुद पढ़ रही हूँ इन दिनों, तो हो सकता है अभी इतनी पारंगतता नहीं आई हो, तो आगे देख लीजिए। विकास जो केंद्र से परिधि की ओर बढ़ता है कहलाता है, केंद्र से परिधि की ओर जो बढ़ता है। अब देखिए, सिफेलिक कोडल, प्रोक्सीमोडिलिस्टल, सर्पिल, वर्तीय। वर्तीय और सर्पिल दो तो नहीं है, पहला और दूसरा देखेंगे हम। तो इसमें हमारा जो है ना प्रोक्सीमोडिस्टल जो है वही आएगा, यानी कि जो फैलता है केंद्र से विस्तृत उसका विस्तार होता है तो इसको प्रोक्सीमोडिस्टल कहते हैं। दूसरा उत्तर आएगा इसका। उसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा ब्रोनफेनब्रेनर के पारिस्थितिक पारिस्थितिकी तंत्र सिद्धांत का पारिस्थितिकी तंत्र सिद्धांत का भाग नहीं है। Microsystem, macrosystem, minor system, mesosystem. अब ये कौन सा नहीं है हमें देखना है। ब्रोनफेनब्रेनर का सिद्धांत भाग नहीं, ये नहीं वाले प्रश्न बड़े ध्यान से करने होते हैं। इसमें जो है माइनर सिस्टम नहीं है उनका, तो तीसरा उत्तर आएगा ये तीसरा इसका, ठीक है। उसके बाद अगला देखिए प्रश्न नंबर सोलह, व्यक्तित्व व्यक्तित्व अध्ययन की शील गुण विधि के जनक कहे जाते हैं। शील गुण विधि के दाता कौन है, किन्होंने दिया था व्यक्तित्व अध्ययन की शील गुण विधि का सिद्धांत? तो ये जो इसके जो जनक माने जाते हैं वो माने जाते हैं ओलपोर्ट, यानी कि पहला उत्तर रहेगा इसमें, उन्होंने शुरुआत की थी इनकी शील गुण विधि की। उसके बाद संप्रेषण कौशलों के निम्नलिखित यानी कि कम्युनिकेशन स्किल के जो है युग्मों में से कौन सा सूचना प्राप्त करने हेतु नहीं है। सुनना और लिखना प्राप्त करने, हमें ये देखना है कौन सा सूचना प्राप्त करने हेतु नहीं है। सुनना और लिखना, इससे हम सुनते हैं और लिखते हैं। बोलना और पढ़ना, बोल और पढ़ के भी सूचना प्राप्त। सुनना और पढ़ना, सुनना और पढ़ना सूचना प्राप्त करने हेतु सही है, सॉरी नहीं है, नहीं मैं इसीलिए कंफ्यूज हो गई थी कि ये कैसे सही है, नहीं है, नहीं आएगा, सही है। सुनना और पढ़ना अगर देखें तो हम सुनेंगे और पढ़ेंगे दोनों ही हमें ग्रहण करने के लिए है, तो इसमें तीसरा उत्तर रहेगा ये सारे अगर पढ़ते हैं तो, क्योंकि बाकियों में एक जो है वो प्रदान हो रहा है, एक आदान हो रहा है, लेकिन इसमें दोनों में ही आदान हो रहे हैं, सुनना और पढ़ने में। उसके बाद देखिए अगला क्या है, अठारहवां, जब एक किशोर अपने माता पिता पर क्रोध दिखाने में असमर्थ होता है तो वह अपना क्रोध अपने छोटे भाई पर प्रकट कर देता है। यह किसकी रक्षात्मक युक्ति का एक उदाहरण है? यह दमन है, यह प्रेक्षेपण है, यह प्रतिगमन है या विस्थापन है? दमन नहीं आएगा क्योंकि उसको पहले किस पर क्रोध था? अपने माता पिता पर। जब उसका क्रोध जो है कहीं और जाके निकलता है तो उसको हम कहते हैं विस्थापन, यानी कि डिस्प्लेसमेंट, वहाँ से निकल के दूसरी जगह गया, यानी कि दूसरा चौथा उत्तर आएगा इसका, विस्थापन। उसके बाद अगला देख लीजिए उन्नीसवां प्रश्न क्या कहता है, निम्नलिखित में से कौन सी अभिवृत्ति मापन की एक प्रत्यक्ष विधि नहीं है? हमें देखनी है प्रत्यक्ष विधि जो नहीं हो। साक्षात्कार है बिल्कुल प्रत्यक्ष, प्रश्नावली भी प्रत्यक्ष करवाते हैं, प्रेक्षेपण और अवलोकन, अवलोकन भी जो है वो प्रत्यक्ष होता है। तो इसमें रहती है हमारी प्रोजेक्शन विधि होती है, जो प्रोजेक्ट विधि से प्रक्षेपण बनी है वो विधि है जो प्रत्यक्ष नहीं है, वो अप्रत्यक्ष भी हो सकती है। उसके बाद संवेग एवं मूल प्रवृत्ति के संदर्भ में कौन सा युग्म सही नहीं है? बीसवां प्रश्न है हमारा। जो जोड़े बनाए गए हैं, अगर आपने हिंदी अच्छे से पढ़ रखी हो तो कुछ चीज़ें हमारे यहाँ भी काम आएगी। हमारे जो ना मूल रसों के जो मूल होते हैं भाव, कुछ कुछ इसी प्रकार के हैं, इसमें थोड़े से उलट पुलट हो सकते हैं लेकिन काफ़ी सारे मिलेंगे। संवेग है और मूल प्रवृत्ति है यहाँ। वैसे तो हिंदी में तो देखें तो क्रोध जो है वो मूल प्रवृत्ति है जिससे रस बनता है हमारा। उसके बाद यहाँ पर क्रोध का निवृत्ति, क्रोध का निवृत्ति नहीं हो सकता, देख लेते हैं। अधिकार का संग्रह बिल्कुल है, जब हम संग्रह करने का कुछ है तभी अधिकार की बात करते हैं। आश्चर्य का ये भी है, भय का पलायन ये भी है, तो हमारा ये ठीक है, ये ठीक है, ये ठीक है। कौन सा युग्म सही नहीं है? क्रोध का निवृत्ति आवेश जो है वो ये हमारा नहीं आएगा, निवृत्ति नहीं होती उससे, क्रोध से, तो ये पहला आना चाहिए मेरे हिसाब से इसका जो है। उसके बाद अगला देख लीजिए, एक प्रकार की बुद्धि परीक्षण जिसमें प्रश्नों का कठिनाई, एक प्रकार की बुद्धि परीक्षण जिसमें प्रश्नों का कठिनाई स्तर क्रमशः बढ़ता है, यानी कि सरलता से कठिनता की ओर जाता है, कठिनाई स्तर धीरे धीरे बढ़ता है, समय कारक गुण रहता है। शाब्दिक परीक्षण, शक्ति परीक्षण, गति परीक्षण, निष्पादन परीक्षण। अगर अब इसको देखें हम तो यहाँ पर जो है ना शाब्दिक परीक्षण तो नहीं रहेगा, पर शक्ति ये इसको हम गति परीक्षण की संज्ञा स्पीड टेस्ट को जो है ना देंगे, जिसका क्रम से बढ़ता है और समय कारक गुण रहता है, तो तीसरा आ जाएगा इसका। उसके बाद अगला देख लीजिए बाईसवां, निम्नलिखित में से कौन सा कथन व्यक्तिक विभिन्नताओं के संदर्भ में सही नहीं है? अब व्यक्तिक विभिन्नताएं जो होती है वो इसमें एक ऐसा है जो सही नहीं है। देखिए साइकोलॉजी के यदि प्रश्नोत्तरी की हम बात करें तो अधिकतर प्रश्न नहीं वाले हैं और कई बार बहुत अच्छी तैयारी होती है और नहीं नहीं पढ़ते तब हमारा गड़बड़ हो जाता है। अक्सर सभी बच्चों के साथ एक आधा प्रश्न तो हो ही जाता है इस प्रकार का, तो ध्यान से करना है पेपर।
कोई भी दो व्यक्ति, क्योंकि अभी टीजीटी वालों का हमारा शाम को है और पीआरटी का तो खैर अभी चल रहा है पेपर, तो देखिए वो कहता है निम्नलिखित में से कौन सा कथन व्यक्तिक विभिन्नताओं के संदर्भ में सही नहीं है। कोई भी दो व्यक्ति पूर्णतः समान नहीं हो सकते, बिल्कुल सही है, नहीं हो सकते। व्यक्तिक विभिन्नताएं अलग अलग क्षेत्रों से संबंधित हो सकती है, ये भी ठीक है, बिल्कुल हो सकती है। उसके बाद कहता है व्यक्तिक विभिन्नताएं विकास के विभिन्न आयामों को प्रभावित करती है, बिल्कुल करती है, क्यों नहीं करेगी। व्यक्तिक विभिन्नता केवल आनुवांशिक, ये गलत है। अब यहाँ पर ये सही नहीं है क्योंकि आनुवांशिक हो ये जरूरी नहीं है, और भी बहुत से कारण होते हैं, भौतिक कारण होते हैं, प्राकृतिक कारण होते हैं, आनुवांशिक हो ये जरूरी नहीं है, बहुत सारे कारण होते हैं व्यक्तिगत विभिन्नताओं के। तो इसमें हमारा चौथा रहेगा बाईसवें का। उसके बाद देख लीजिए तेईसवां प्रश्न हमारा क्या कहता है, निम्नलिखित में से कौन सा विद्यार्थियों के अच्छे मानसिक स्वास्थ्य का लक्षण नहीं है, यानी कि अच्छा मानसिक स्वास्थ्य उससे उसका नहीं दिखता, कैसे नहीं है देख लीजिए क्या। पहले है हमारा काल्पनिक दुनिया में रहना, जीवन में संतुलन, जो संतुलन रखेगा वो तो अच्छी बुद्धि मानसिक स्वास्थ्य का जो है ना प्रमाण देगा। अपनी क्षमताओं एवं सीमाओं का ज्ञान, ये भी मानसिक स्वास्थ्य का प्रमाण दे रहा है। वांछित चिंताओं से मुक्त, ये भी मानसिक स्वास्थ्य का, यानी कि बड़ा अच्छा मानसिक स्वास्थ्य जो है वांछित चिंताओं से मुक्त रहता है। ये काल्पनिक दुनिया में रहना ये अच्छे मानसिक स्वास्थ्य का पर्याय नहीं है, तो इसमें हमारा एक आ जाएगा तेईसवें का, ठीक है। उसके बाद चौबीसवां प्रश्न देख लेते हैं, पियाजे पियाजे के जो संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत के अनुसार संज्ञानात्मक संरचना की वह मूलभूत इकाई जो किसी संज्ञानात्मक व्यवहार के क्रियान्वयन में मदद करती है कहलाती है। सहज प्रवृत्ति पियाजे की जो आपने पढ़ी होगी परिभाषाएं और पियाजे को पढ़ा है आपने तो बड़े आसानी से इसका उत्तर दे पाओगे, बहुत ही अच्छे जो है वो मनोवैज्ञानिक विद्वान रहे हैं। सहज प्रवृत्तियाँ, मूल प्रवृत्तियाँ और फिर स्कीमा और संरक्षण। जो स्कीमा है वो पियाजे के अनुसार जो है व्यवहार कहलाती है, जो मदद करती है, इसको क्या कहेंगे हम, किसी संज्ञात्मक व्यवहार के क्रियान्वयन में मदद करती है वह कहलाती है स्कीमा। जो इस, इसका उत्तर रहेगा तीसरा। इससे पहले आगे बढ़े, आपसे अनुरोध है कि अगर आप इसका रिस्पॉन्स इस पे अच्छा रहेगा तो आगे मैं कोशिश करूँगी कि आपको चाइल्ड साइकोलॉजी भी अच्छे से करवा पाऊँ, क्योंकि मेरा शुरू से ही बहुत प्रिय विषय रहा साइकोलॉजी भी और पॉलिटिकल साइंस भी। लेकिन आपके सहयोग की आवश्यकता है, आपका अच्छा सहयोग रहा और तो मुझे लगेगा कि हाँ मुझे इस बारे में भी आगे बढ़ना चाहिए। तो अपनी वीडियो को शेयर अवश्य किया करो, लाइक करो और आपके आपके काम आए कमेंट्स बॉक्स में बताओ भी कैसा लगा आपको ये। अगला चलते हैं पच्चीसवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, उम्मीद है आपको पसंद आ रही होगी ये। किशोरों का सामाजिक विकास करने हेतु कौन सा तरीका सर्वाधिक उपयुक्त है? सबसे उपयुक्त तरीके की बात की है। सामाजिकरण पर उपयुक्त तो है लेकिन सबसे अधिक उपयुक्त इन चारों में से कौन सा है? सामाजिकरण पर चर्चा, बिल्कुल सामाजिक बातें बच्चों से करनी चाहिए। सामाजिक मूल्यों पर निबंध प्रतियोगिता भी आयोजित करवानी चाहिए ताकि बच्चों को मूल्यों के प्रति ज्ञान हो। सामाजिक गतिविधियों का आयोजन करना चाहिए, ये भी ठीक है। सामाजिक संबंधों पर वृत्तचित्र भी बनाए, ये भी ठीक है। है तो चारों ठीक, लेकिन हमें क्या चाहिए, सबसे उपयुक्त चाहिए।
इन अगर चारों में हम देखें तो ये सामाजिक गतिविधियों का आयोजन करेंगे तो बच्चे चारों ओर से उसमें भागीदार रहेंगे और इन चारों में से अगर सबसे सही है तो वो तीसरा है, यानी कि सामूहिक सामूहिक गतिविधियों का आयोजन करवाने से बच्चा अपना पूर्ण रूप से अपना सारा हंड्रेड परसेंट उसमें देता है और वो चारों तरफ से वो उसको प्रभावित करती है। तो इस प्रकार पच्चीसवें का जो है हमारा क्या रहेगा, तीन रहेगा। उसके बाद अगला देख लीजिए छब्बीसवां, निम्नलिखित में से कौन सा किशोरावस्था की एक सामान्य विशेषता नहीं है? किशोरावस्था की सामान्य विशेषता वह संधिकरण की अवस्था है, वह नहीं है, देखना है हमें। संधिकरण की अवस्था है, यह अवास्तविकताओं की अवस्था है, यह पहचान की खोज का समय है, यह यौवनारंभ की दहलीज है। अब इसमें अगर देखें तो किशोरावस्था है, यह पहचान की खोज का बिल्कुल है, अवास्तविकता। इसमें मेरे हिसाब से तो यौवनारंभ की दहलीज जो है ये होना चाहिए, बाकी ये पहचान की खोज का समय है ये भी हो सकता है, तो चौथा रहेगा मेरे हिसाब से इसमें चौथा। उसके बाद देखिए इसका मतलब ये रहेगा पच्चीसवें का चौथा, यह यौवनारंभ की दहलीज है। उसके बाद देख लीजिए अगला प्रश्न है हमारा सताईसवां, रोहित प्रशंसा पाने हेतु दूसरों की सहायता करता है, यह एक उदाहरण है। जब हम प्रशंसा पाने के लिए, यानी कि यहाँ पर एक रोहित है जो प्रशंसा पाने के लिए दूसरों की सहायता करते हैं, ये किसका उदाहरण है? अब देखिए आंतरिक अभिप्रेरणा का है या बाह्य अभिप्रेरणा का है, जन्मजात अभिप्रेरणा का, इसमें से कोई नहीं। तो आंतरिक तो नहीं है ये, और यह उदाहरण है बाह्य अभिप्रेरणा का, यानी कि वो दू-, दूसरों से अभिप्रेरित होना चाहता है तो बाह्य अभिप्रेरणा आएगा, दो आएगा सताईसवें का। उसके बाद अट्ठाईसवां है हमारा भूख एवं प्यास किस प्रकार का अभिप्रेरक है? जो हमें भूख और प्यास लगती है वो किस प्रकार का है? बाह्य तो बिल्कुल नहीं है, अर्जित भी नहीं है, उसको थोड़ी हम इकट्ठा कर सकते हैं। सामाजिक नहीं है, एक आंतरिक है, अंदर से ही लगती है भूख और प्यास, तो तभी हमें महसूस होता है कि हमें पानी पीना है या खाना खाना है। उसके बाद है जब एक निश्चित संख्या में प्रतिक्रियाओं के बाद की अधिगमकर्ता को पुनर्बलन प्रदान किया जाता है तो वह, तो यह किस प्रकार का पुनर्बलन अनुसूची है? जो हमारी, अब यहाँ पर देख लेते हैं हम क्या है रिफॉर्मेंसमेंट क्या है, यहाँ पे पुनर्बलन अनुसूची है। उनतीसवां प्रश्न, पहला निश्चित अनुपात, परिवर्तनशील अनुपात। तो देखिए जब संख्याओं की बात आ जाती है तो अनुपात में होती है, तो इसलिए हम बात करते हैं यहाँ पे समय की बात आती है तो अंतराल में होती है, तो इसलिए हमारा तीसरा और चौथा तो वैसे ही निकल गया। अब निश्चित और परिवर्तनशील रहा, जब निश्चित संख्या की बात की है तो निश्चित अनुपात ही आएगा, तो एक रहेगा हमारा, ठीक है इसका। उसके बाद तीस, तीसवां देख लीजिए, अंतिम जो हमारा साइकोलॉजी का जो प्रश्न है तीसवां, उम्मीद है कि आपको ये प्रश्नोत्तरी पसंद आई होगी। और निम्नलिखित में से कौन सा कार्य बाकर मेहंदी के सृजनात्मक परीक्षण से संबंधित नहीं है? बाकर मेहंदी का सृजनात्मक परीक्षण नहीं है, हमें ये देना है तीसवां प्रश्न।
अब यहाँ पर क्या है, असाधारण उपयोग संबंधी कार्य ये दिया है बाकर मेहंदी ने। उसके बाद युग्मों के मध्य निविन ये नहीं है, उत्पादन सुधार संबंधी ये भी दिया है, ये भी दिया है, ये भी दिया है और ये भी दिया है, तो इसका उत्तर जो है हमारा दूसरा रहेगा, यानी कि तीसरे का उत्तर दूसरा रहेगा। युग्मों के मध्य नवीन संबंधों से संबंधित कार्य नहीं है, जितना मैंने पढ़ा है उनको, तो उनके अनुसार तो यही रहेगा। उम्मीद है ये प्रश्नोत्तरी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को जो है अच्छे से देखें, पूरा देखें, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। सभी को जय हिंद, जय भारत। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। धन्यवाद।